नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारतीय वैज्ञानिकों ने एक और बहुत बड़ा कमाल कर दिखाया है और चीन के खिलाफ और साथ ही पाकिस्तान के खिलाफ यह बहुत बड़ा हथियार होगा, खास करके चीन के एस फोर हंड्रेड के खिलाफ। यह भारत का ब्रह्मास्त्र भी आप इसे कहेंगे तो एक बात कम नहीं होगी। और इतना ही नहीं, चीन की जो डिफेंस सिस्टम है उसे तोड़ने में ये नंबर वन हथियार भारत का बनने वाला है। जी हाँ, पूरी तरीके से तोड़ कर रख देगा चीन का डिफेंस सिस्टम को, चाहे वो कितना भी मजबूत क्यों ना हो। और मैं आपको इसके बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। ठीक अभी थोड़ी देर पहले ये खबर निकलकर सामने आई है, बिल्कुल ताजा खबर है। तो चलिए वीडियो को अपने हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, जब से गलवान घाटी की हिंसा हुई है उसके बाद से भारत सांस लेने का मौका नहीं छोड़ रहा है, ना तो हमें ना ही चीन को। हमें इसलिए क्योंकि हम लगातार वीडियो बनाते रहते हैं, अगले दिन फिर एक और नई मिसाइल भारत बना देता है। और चीन को इसलिए सांस नहीं आ रही क्योंकि वो पहले एक तो मिसाइल का तोड़ इतना ढूंढता है, इतने में भारत चार पांच मिसाइलें नई खड़ी कर देता है। भारत ने गलवान घाटी की हिंसा के बाद कम से कम छह से सात नई मिसाइलें तैयार कर दी हैं। अभी मैंने आज, आज सुबह ही वीडियो बनाकर आपको बताया था कि कैसे टोरपीडो असिस्ट मिसाइल भारत ने बनाई है। और आज फिर एक बड़ी खबर आ गई। खबर यह कि भारत ने एक नई मिसाइल तैयार कर ली है जिसका नाम है रुद्रम। जी हाँ, और जैसा इसका नाम है ना रुद्रम, ऐसा ही इसका काम भी है। दुश्मन के डिफेंस सिस्टम को पूरी तरीके से तहस नहस कर देगा। और इससे होगा क्या, जो पीछे लड़ाकू विमान हेलीकॉप्टर आ रहे हैं फिर वो उस देश को तहस नहस कर देंगे, क्योंकि किसी भी देश की सुरक्षा उसके डिफेंस मैकेनिज्म पर एक तरीके से रहती है। लेकिन जब हमारी रुद्रम मिसाइल डिफेंस मैकेनिज्म को बेकार कर देगी तो ना तो वो हमारे लड़ाकू विमानों को निशाना बना पाएंगे, ना हमारे ड्रोन्स को, ना ही हेलीकॉप्टर को। उन्हें ना तो डिटेक्ट कर पाएंगे ना ही उन्हें मार गिरा पाएंगे, जिससे कि चीन जैसे देशों को या पाकिस्तान जैसे देशों को आसानी से तबाह कर देगा युद्ध में भारत। और इसलिए रुद्रा मिसाइल को भारत का एक ब्रह्मास्त्र भी के रूप में देखा जा रहा है। और भारत ने आज सुबह ही इसका परीक्षण सफल तरीके से कर लिया है। इसने अपने टारगेट को, जो इसे टारगेट दिए गए थे उन सबको अचीव कर लिया गया है। अब मैं आपको इसकी कुछ खासियतें बता देता हूं। सबसे पहले इसकी स्पीड लाजवाब है, दो मैक की स्पीड पर यह उड़ती है। जी हाँ, यानी कि ध्वनि की स्पीड से, साउंड की स्पीड से दुगुनी तेजी पर यह जाती है। दूसरी बात, ये एक बहुत ही पोर्टेबल मिसाइल है, मतलब इसे आप सुखोई थर्टी लड़ाकू विमान से लॉन्च कर सकते हो और ये पंद्रह किलोमीटर आसमान में ऊंचाई जाकर भी लॉन्च हो सकती है। और इसकी रेंज वो भी लाजवाब है, ढाई सौ किलोमीटर, यानी कि लड़ाकू विमान से लॉन्च होने वाली मिसाइलों में ढाई सौ किलोमीटर बहुत ही अच्छी रेंज मानी जाती है। और ये चीन के जितने भी मतलब कि भारत से सटी हुई सीमा के जो उनके मुख्य बेसिस हैं या उनकी हवाई पट्टी हैं या जहां पर उन्होंने रडार तैनात करके रखे हैं, उन्हें आसानी से तबाह कर देगी। और पाकिस्तान, पाकिस्तान तो इसकी रेंज में है ही। इसका मुख्य काम क्या है? इसका मुख्य काम यह है कि दुश्मन की जो डिफेंस सिस्टम है मान लीजिए चीन का एस फोर हंड्रेड हो गया, चीन के पास जो रडार है उन्हें तहस नहस कर देना ही स्पेशल इसका काम है और इसीलिए इसे बनाया गया, यानी कि डिफेंस सिस्टम को तोड़कर उसमें लूप होल छोड़ देना। और इसीलिए इसे भारत के लिए बहुत खास बताया जा रहा है, क्योंकि ये ना सिर्फ नॉर्मल टारगेट को हिट कर सकती है, बल्कि जो रेडिएशन एमिटिंग टारगेट होंगे उन्हें भी तबाह कर सकती है। एक तरीके से एंटी रेडिएशन मिसाइल भी है, यानी सोचिए कितनी एडवांस टेक्नोलॉजी इसमें भारतीय वैज्ञानिकों ने लगाई है। तो भारतीय वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई, भारतीय सेना को बहुत बहुत बधाई कि जल्दी वो इसे इंडक्ट कर ले सेना में और चीन को एक करारा जवाब दे। आपका क्या कहना है इस पर कमेंट करके जरूर बताएगा। और साथ ही जिस पर और भी अपडेट अगर मुझे मिलती है मैं आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दूंगा, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी करना मत भूलिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के बाद धन्यवाद। Thank you for watching video.